हाय एवरीवन तो अगर आपके घर में भी बच्चे और बड़े पालक खाने से मना करते हैं और अगर आप लोग भी पालक खा खा के बोर हो गए हो तो चलिए आज मैं आपको पालक की एक ऐसी अनोखी सब्ज़ी लेके आई हूँ। तो अब तो सब मांग के और उंगलियाँ चाट के खाएँगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम तक ये फ्रेश ताज़ी पालक ली है। इसके ऊपर का डंठल तोड़ देना है आधा। और अब चलते हैं पालक को दो तीन बार पानी में अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पालक को दो तीन बार पहले अच्छे से पानी से धुल लेते जिससे इसमें जो मिट्टी कंकड़ वगैरह आता है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। अब यहाँ पानी इसका छान लेना है और अब लेते हैं थोड़ा सा पालक और इसको इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके बिल्कुल महीन कट कर लेते हैं। तो आज मैं पालक की बिल्कुल नई सब्ज़ी बताने वाली हूँ जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और ऑयल भी बहुत कम लगता है। है बहुत ऑयली सब्ज़ी बनने वाली, लेकिन हम यहाँ बिना तेल की सब्ज़ी बनाएँगे। तो यहाँ इस तरह से मैंने पालक को कट कर लिया है और अब इसी बोल में इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और अब यहाँ थोड़ा सा नमक ऐड करके इसको इस तरह से मिक्स करके रख देते हैं। जो पालक में एक्स्ट्रा पानी होता है वो डिस्चार्ज होगा। तो अब हम इसको साइड से रखते हैं। यही मैंने प्याज, लहसुन और हरी मिर्च अदरक लिया है। इस तरह से ये एक चॉपर लेंगे और इसमें फाइन चॉप कर लेना है। आप चाहो तो बिल्कुल महीन कट कर सकते हो या आप इसका पेस्ट भी बना सकते हो। तो इस तरह से किचन के छोटे छोटे से गैजेट होते हैं जिससे किचन का काम बहुत आसान हो जाता है। तो मैंने ये देखिए इस तरह से इसको चॉप कर लिया और बहुत ही इजी लगा ये। तो अब हम चलते हैं पालक भी चेक कर लेते हैं और इसका पानी जो है वो डिस्चार्ज हो चुका है। तो ये देखिए इस तरह से हाथ से अच्छे से निचोड़ के और इसका पानी अलग कर लेंगे। इसको फेंकिएगा नहीं, इसका जूस है ये तो वैसे ही इतना फ़ायदा करता है। तो हम इसको सब्जी में ऐड कर देंगे। तो और अब यहाँ मैं एक फिर बड़ा सा बोल या इसी बोल को लेते हैं, इसमें ये पालक को ट्रांसफ़र कर लेंगे। यही मैंने ये एक कच्चा आलू को कद्दूकस करके रखा है। तो ये छोटी वाली कद्दूकस से इसको कद्दूकस करना है। आप चाहो तो बॉईल की हुई आलू को भी ऐड कर सकते हो। और यही मैंने ये एक छोटा कप बेसन ऐड किया है सारी चीज़ों को बाइंड करने के लिए। अगर आप बॉईल की हुई आलू ऐड कर रहे हैं तो बेसन की मात्रा थोड़ा सा कम कर दीजिएगा। यही नमक स्वाद अनुसार ऐड करना है। चुटकी भर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अब बिना पानी ऐड किए और ये सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आप चाहो तो बेकिंग सोडा ऐड कर सकते हो, बट ऐड करने की कोई ज़रूरत है नहीं। बहुत सॉफ्ट इसके बॉल्स बनते हैं। और ये देखिए, अब यहाँ हाथ को अच्छे से साफ़ कर लेना है और थोड़ा सा तेल लगा लेना है। अब थोड़ा सा ये डो लेंगे और हाथ से इस तरह छोटे छोटे से बॉल्स बना लेना है।
अब यहाँ छेद वाली थाली में मैं इसको स्टीम करूँगी तो यहाँ मैंने डायरेक्ट ये छेद वाली थाली में ही रख दिया। आप किसी भी बर्तन में इसको स्टीम कर सकते हैं। वैसे तो इसको फ्राई करके बनाते हैं, बट आज मैं बिना ऑयली सब्जी बनाऊँगी। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था और अब चलते हैं इसको 10 मिनट के लिए लगभग स्टीम कर लेते हैं। यही हम जब तक मसाले इसके रेडी कर लेते हैं तो यहाँ मैंने दूसरी कढ़ाई ली है। तो यहाँ मैंने तीन से चार चम्मच तक सरसों का तेल लिया है। तेल को अच्छे से गर्म करना है। यही कुछ खड़े मसाले लेंगे, जीरा और ये काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और इलायची। और अब इनको डाल के हल्का सा पकने देंगे। पकाने के बाद यही हम ये प्याज वगैरह जो हमने फाइन चॉप करके रखा था उसको ऐड कर देंगे और इसको एक साइड हल्का धीमी आंच में पकने देते हैं। यही मैंने एक टमाटर की प्योरी ली है तो इस बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यही अब मसाला ऐड करेंगे तो हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, सब्जी मसाला और यही थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करके इसको रख देते हैं, जिससे कि मसाले जो हैं जब तक अच्छे से फूल जाते हैं। और यहीं अब प्याज को बीच बीच में इस तरह से चेक करते जाएंगे जब तक ये पक रही है। और यहीं ये देखिए बॉल्स भी लगभग 10 मिनट तक में बहुत अच्छे से पक गए हैं। अब इसको एक साइड रख के ठंडा होने देते हैं। हम मसालों को पका के रेडी कर लेते हैं। तो आप दोनों साइड अगर ये प्रोसेस करेंगे तो सब्जी बनाने में बहुत कम टाइम लगता है। अब यही प्याज लगभग पक आई है तो ये मसालों को इसमें ट्रांसफ़र करना है। तो अब इन मसालों को हल्का सा पका लेंगे गैस के फ्लेम को मीडियम हाई फ्लेम में और इस तरह से चलाते हुए इसको मसालों को अच्छे से पका लेना है। अब यहाँ ग्रेवी के हिसाब से पानी ऐड करना है तो ये पालक वाला भी पानी ऐड कर देते हैं और साथ में थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। तो आप जिस तरह से चाहो वैसे इसमें ग्रेवी रख सकते हो। यही नमक स्वाद अनुसार ऐड करना है और इसको अच्छे से थोड़ा सा पकने देना है। अब यहाँ पकने के बाद ये बॉल्स इसमें ऐड कर देंगे और लगभग 10 मिनट बिना कवर किए या कवर करके धीमी धीमी आंच में पका लेंगे और 10 मिनट बाद ये सब्जी हमारी बनके रेडी हो जाएगी, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाना भी बहुत ईजी है, बहुत कम टाइम लगता है। अगर आप लोग पालक खा खा के बोर हो गए हो ना तो एक बार ज़रूर ट्राई करना ये वाला तरीका। और अब हम चेक कर लेते हैं और ये सब्जी फाइनली पक गई है। ये देखिए कितनी अच्छी दिख रही है। और यहीं अब बारीक कटी हुई हरी धनिया और कस्तूरी मेथी वगैरह ऐड करके गर्मा गर्म रोटी, चपाती, पराठे, पूड़ी, चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। तो अब हम चलते हैं इसको सर्व करने और आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बनाना बहुत आसान है और जो भी खाएगा सब आपकी तारीफ़ ही करते जाएंगे। तो ज़रूर ट्राई करिए। हम मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching friends video.